Hello guys, welcome to my channel. मेरा नाम है मनदीप और आज की video में करेंगे Battery Drain Test iPhone 14 Pro का। मैंने iPhone 14 Pro की एक फुल रिव्यू वीडियो डाली थी अपने चैनल पे और उसमें मैंने बताया था कि मैंने इसकी जो है Battery Drain Test और बैटरी चार्जिंग टेस्ट की वीडियो जो है वो भी की हुई है रिकॉर्ड और जल्दी जो है मैं उनको अपने चैनल पर कर दूंगा पोस्ट। तो, तो आज की video में करेंगे Battery Drain Test iPhone 14 Pro का और देखेंगे continues यूसेज पे kitne Ghante tk ये करता है वर्क। तो नॉर्मली जैसे मैं अपनी Battery Drain Test की वीडियोस बनाता हूँ 13 एंड 14 प्लस दोनों की मैंने बनाई थी, तो सेम उसी वाले पैटर्न को इसमें भी करेंगे फॉलो। स्टार्टिंग में 10 घंटे तक मैं कंटिन्यूस जो है इसमें करूंगा वीडियो प्लेबैक, उसके बाद 2 घंटे तक कंटिन्यूस इसमें करूंगा वीडियो कॉल्स और उसके बाद जितना भी समय बचेगा उसमें हम करेंगे gaming. तो देखेंगे कि टोटल kitne Ghante tk इसकी बैटरी continues यूसेज पे करती है last, और उससे जो है एक ओवरऑल आइडिया आपको मिल जाएगा कि ये आईफोन आपके लिए लेना बेटर होगा या नहीं। जो भी लोग बैटरी के डिपार्टमेंट में concern है डेफिनेटली इस वाली वीडियो से उनकी काफ़ी हो सकेगी मदद। बाकी गाइज अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो thank you so much for visiting my channel. Please इस video को लाइक करें और शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स से, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और हेल्प करें मुझे 10,000 सब्सक्राइबर्स का एम रीच करने में। तो video जो है बहुत ज़्यादा लंबी नहीं है, बहुत ज़्यादा यूजफुल है, तो डेफिनेटली video को Pura end tk देखें। और मैंने जो है इसमें स्टार्टिंग के 2 घंटे में एक एक घंटे के गैप में चेक किया था कि बैटरी जो है कितनी हुई है ड्रेन। उसके बाद जो है मैंने सीधा इसको कंटिन्यूस 8 घंटे के बाद यानी कि टोटल 10 घंटे की वीडियो प्लेबैक के बाद किया था चेक। तो उस तरीके से जो है मैंने इसमें किया है Battery Drain Test, और बीच-बीच के इंटरवल में मैं आपके साथ शेयर भी करूंगा कि कितना जो है इसकी बैटरी हुई है ड्रेन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video के साथ।
तो video स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले एक बार आपको दिखा देता हूँ बैटरी हेल्थ, और बैटरी हेल्थ है 100%। तो अब प्ले करते हैं यूट्यूब पे video, और 4K में मैं इस video को करूँगा प्ले। तो बैटरी जो है 100% है चार्ज, और वॉल्यूम और ब्राइटनेस को मैं ऑलमोस्ट 40 टू 50% के आसपास रखूँगा। हालांकि वॉल्यूम जो है अभी लाउड स्पीकर पे और ये मैं रात को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इसमें मैंने थोड़ी सी कर दी थी कम। कुछ समय के बाद मैं इसमें कर दूंगा हेडफोन्स कनेक्ट। तो करते हैं video को स्टार्ट, और अब देखते हैं कि एग्जैक्ट एक घंटे के बाद जो है कितनी होती है इसकी बैटरी ड्रेन। तो 100% पे मैंने इसको कर दिया स्टार्ट, और एग्जैक्टली एक घंटे के बाद मैं आपको बताऊँगा कि कितनी इसकी बैटरी हुई है ड्रेन। तो अभी 1 मिनट्स एंड 38 सेकंड हो चुके हैं। तो 1 मिनट 40 सेकंड पे मैं जो है इसमें ईयरफोन्स कर रहा हूँ कनेक्ट, और वॉल्यूम जो है मैंने ऑलमोस्ट कर दिया है 50%। तो अब एग्जैक्ट एक घंटे के बाद देखेंगे कि कितनी हुई है इसकी बैटरी ड्रेन। अभी करंटली जो है एग्जैक्टली 100% पर ही है, जैसे कि आप देख सकते हैं बैटरी जो है करंटली है 100%, और एग्जैक्ट एक घंटे के बाद देखते हैं कि कितनी हुई है इसकी बैटरी ड्रेन। तो अब एक घंटा हो चुका है, इनफैक्ट 37 सेकंड्स हो चुके हैं ऊपर, और एक घंटे के बाद continues वीडियो प्लेबैक पे इसकी बैटरी हेल्थ जो है, बैटरी परसेंटेज जो है वो हो गई है 98%। तो एक घंटे continuous 4K video playback होने के बाद इसकी बैटरी जो है 2% हुई है ड्रेन। तो अब अगले एक घंटे पे चेक करेंगे कि कितनी हुई है इसकी बैटरी ड्रेन। तो अब एग्जैक्ट 2 घंटे हो चुके हैं, और 2 घंटे के बाद continues वीडियो प्लेबैक होने के बाद iPhone 14 Pro की बैटरी जो है वो हो चुकी है 92%। तो एग्जैक्ट 2 घंटे तक वीडियो प्लेबैक होने के बाद 4K में इसकी वीडियो जो है 8% हुई है ड्रेन।
अब फाइनली चेक करेंगे सीधा सुबह एग्जैक्ट 10 घंटे के बाद कि कितनी हुई है इसकी battery drain continuous video playback पे। तो अब एग्जैक्ट 10 घंटे हो चुके हैं, पूरी रात जो है इसमें वीडियो हुई है प्ले और 10 घंटे कंटिन्यूस प्लेबैक के बाद जो है इसकी बैटरी हो चुकी है 49%। तो 51% जो है बैटरी ड्रेन हुई है कंटिन्यूस 10 घंटे की वीडियो प्लेबैक में। अब एग्जैक्ट जैसे कि 10 घंटे हो चुके हैं तो अब मैं जो है इसको स्विच कर दूंगा वीडियो कॉल पे और कंटिन्यूस 2 घंटे के लिए जो है हम इसमें अब करेंगे वीडियो कॉल। तो अब 10 घंटे 1 मिनट पे जो है मैंने इसमें स्टार्ट कर दी है फेस टाइम वीडियो कॉल और एग्जैक्ट 2 घंटे तक जो है इसमें करेंगे वीडियो कॉल्स और एग्जैक्ट 2 घंटे के बाद जो है हम देखेंगे कितनी हुई इसकी बैटरी ड्रेन। तो कंटिन्यूस वीडियो प्लेबैक पे जो है इसकी बैटरी हो चुकी थी 49%। तो अब इसको 49% पे मैंने किया है स्टार्ट और देखते हैं एग्जैक्ट 2 घंटे के बाद कितनी होती है इसकी बैटरी ड्रेन। तो अब एग्जैक्ट 2 घंटे हो चुके हैं वीडियो कॉल को, टोटल 12 घंटे से फ़ोन जो है कंटिन्यूस कर रहा है वर्क और 12 घंटे की यूसेज के बाद बैटरी हो चुकी है 19%, यानी कि 30% जो है बैटरी ड्रेन हुई है वीडियो कॉल पे और टोटल हो चुकी है 81%। तो अब मैं इसमें करूँगा गेमिंग और देखते हैं उसमें कितनी होती है इसकी बैटरी ड्रेन। अब मैं इसमें स्टार्ट करूँगा गेमिंग और कंटिन्यूस गेमिंग जब तक करेंगे जब तक इसकी बैटरी जो है कंप्लीटली नहीं हो जाती है डेड। तो 12 घंटे पे जो है मैं इसमें गेमिंग कर रहा हूँ स्टार्ट और देखते हैं कंटिन्यूस कितनी देर तक ये करता है रन। तो अब 12 घंटे 41 मिनट हो चुके हैं, तो एग्जैक्ट 41 मिनट से जो है कंटिन्यूस जो है गेम हो रही है प्ले और 2% हो गई है इसकी बैटरी और डिवाइस जो है वो पीछे से थोड़ा वार्म भी हो गया है, बट स्टिल कंटिन्यूस जो है गेम प्ले करेंगे और देखेंगे कि कितनी देर तक जो है इसकी बैटरी करती है last. तो अब हो चुके हैं ट्वेल्व आवर फोर्टी सिक्स मिनट्स, तो 5 मिनट जो है हो चुके हैं पास और 12:41 पे इसकी बैटरी 2% और अब जो है गेम हो चुकी है लैग और ये हो गया डेड। तो एग्जैक्ट 12 घंटे 46 मिनट तक जो है इसने दिया है continuous battery backup continuous usage पे और 46 मिनट्स जो है एंड में हमने इसमें की है गेमिंग। तो 46 मिनट की गेमिंग के बाद फ़ोन जो है हो चुका है डेड और इसमें जो है आ गया है बैटरी का सिंबल रेड। तो कम्प्लीटली जो है बैटरी हो चुकी है डेड, 100 से 0% होने में इसको टोटल लगे हैं twelve hour and forty six minutes.
तो गाइज ये था Battery Drain Test iPhone 14 Pro का और 12 घंटे 46 मिनट यानी कि 12 आवर्स एंड 46 मिनट्स तक कंटिन्यूस यूसेज पे इसकी बैटरी चली है। तो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छी है परफॉर्मेंस और ये जो है ये है कंटिन्यूस यूसेज के रिजल्ट्स। तो अगर आप इसको नॉर्मल यूज़ करेंगे तो ये बहुत आराम से जो है एक से डेढ़ दिन जो है आपका निकाल देगा। I am pretty sure के हैवी से हैवी यूज़र जो है उनके लिए भी ईजिली एक दिन तक कर जाएगा last. तो जैसे कि मैंने आपके साथ video में शेयर किया था कि कंटिन्यूस 10 घंटे तक वीडियो प्लेबैक करने के बाद इसकी बैटरी हो गई थी 49% और उसके बाद 2 घंटे की वीडियो कॉल पे जो है इसकी बैटरी हो गई थी 19%, यानी कि वीडियो कॉल ने जो है टोटल 30% बैटरी कंज्यूम की है 2 आवर्स में। और उसके बाद जो है एग्जैक्ट 46 मिनट्स तक जो है इसकी बैटरी चली है गेमिंग पे और फिर ये फाइनली हो चुका था जीरो। इनफैक्ट ये एकदम सिमिलर रिजल्ट्स है जो आईफोन 13 के Battery Drain Test में मुझे मिले थे। तो बैटरी परफॉर्मेंस जो है iPhone 14 pro भी जो है आपको बहुत ज़्यादा अच्छी करने वाला है ऑफर। डेफिनेटली कोई भी डिसअपॉइंटमेंट आपको नहीं मिलेगी, हैवी से हैवी यूजर को भी जो है बहुत ज़्यादा अच्छी देगा ये परफॉर्मेंस।
So that's it for today's video guys. I hope कि video आपको पसंद आई होगी, आपको यूजफुल लगी होगी। जो भी आपके डाउट्स थे बैटरी से रिलेटेड डेफिनेटली इस वाली वीडियो में हो गए होंगे क्लियर। एंड I hope कि इस वीडियो को जो है आप मैक्सिमम शेयर करेंगे ताकि जो भी लोग सिमिलर डाउट रखते हैं बैटरी से रिलेटेड वो भी जो है इस वाली वीडियो से उनकी हो सकेगी हेल्प। बाकी गाइज इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप उसे कमेंट में पोस्ट कर सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं, मैं वहाँ पर आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर्स दे दूंगा। बाकी अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और हेल्प करें मुझे 10,000 सब्सक्राइबर्स का एम रीच करने में। Thank you so much for watching the video guys, stay safe, take care and good bye.